देश के प्रसिद्ध यूट्यूबर पत्रकार बिहार निवासी मनीष कश्यप शनिवार को 9 महीने बाद पटना के बेऊर जेल से रिहा हुए। मनीष कश्यप के रिहा होने के बाद बिहार समिति संपूर्ण देश में उनके समर्थकों और चाहने वालों में खुशी की लहर दौड़ गई। hazaribagh में भी मनीष कश्यप के समर्थकों में खासा उत्साह दिखा। hazaribagh के झील स्थित स्वर्ण जयंती पार्क में मनीष कश्यप के भगवाधारी आकर्षक लुक के आदमकद तस्वीर के साथ hazaribagh के उनके समर्थक मिठाई बांटकर खुशियां मनाते नजर आए। यहां उनके जेल से रिहाई होने पर खुशियां मनाते हुए नेता, जनता, विद्यार्थी, मजदूर और पत्रकार एक साथ दिखे। सभी ने मनीष कश्यप की रिहाई पर एक दूसरे को मिठाई खिलाकर बधाई दी। मौके पर जेल का ताला टूट गया, मनीष कश्यप छूट गया। सत्य परेशान हो सकता है लेकिन पराजित कदापि नहीं। मनीष कश्यप मत घबराना, तेरे पीछे सारा जमाना जैसे नारे खूब गूंजे। मौके पर भाजपा नेता सब बरकट्ठा विधानसभा क्षेत्र के पूर्व प्रत्याशी बटेश्वर प्रसाद मेहता ने कहा कि मनीष कश्यप की लोकप्रियता कुछ सत्ता में मदहोश लोगों को रास नहीं आई और उनके खिलाफ षड्यंत्र रचा गया, लेकिन कानून पर उन्होंने भरोसा जताया और उन पर लगा NA से हटाया गया और आज जेल से रिहाई हुई है। यह सत्य की जीत है। hazaribagh सदर विधायक मनीष जायसवाल ने मीडिया प्रतिनिधि रंजन चौधरी ने कहा कि डिजिटल प्लेटफॉर्म पर पत्रकारिता की दुनिया में एक अलग क्रांति लाने वाले निर्भीक और निष्पक्षता के साथ सत्य की आवाज़ उठाने वाले रियल हीरो मनीष कश्यप का 9 महीने का वनवास खत्म हो गया। उन्होंने कहा कि मनीष कश्यप ने अपने पत्रकारिता के अनोखे अंदाज और सत्यता के साथ खबरों को पुरस्कार देश दुनिया में जिस प्रकार अपना डंका बजाया है, निश्चित रूप से आने वाले समय में वह एक नई स्वरूप में जनता के बीच, जनता के दिलों में राज करते हुए अपनी एक नई पारी की शुरुआत करेंगे और समाज के जरूरतमंद, वंचित, गरीब, दलित और शोषितों की आवाज़ को प्रबलता प्रदान करते रहेंगे। मौके पर विशेष रूप से भाजपा नेता बटेश्वर प्रसाद मेहता, विधायक प्रतिनिधि दिनेश सिंह राठौर, रंजन चौधरी, भाजयुमो नेता राजकरण पांडे, डॉक्टर देवेंद्र सिंह देव, अतिशय जैन, संजय कुमार, सागर पांडे, अनुज सिन्हा, रितेश खंडेलवाल, शशांक शेखर, धीरज कुमार, प्रदीप कुमार सिन्हा, सोनू केशरी सहित अन्य लोग मौजूद रहे। hazaribagh ब्यूरो प्रदीप पाठक की रिपोर्ट।